hlo friends, आप सभी का मेरे channel Education At Home by Barkha में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक देखिए क्या है, वायु प्रदूषण पर निबंध। आज हम अपनी इस वीडियो में वायु प्रदूषण पर निबंध करेंगे। देखिए ये जो वायु प्रदूषण का निबंध है, ये चाहे कोई भी टॉपिक हो, चाहे वायु का, जैसे वायु से रिलेटेड किसी भी प्रकार का टॉपिक हो, जैसे उसको रोकने के उपाय, प्रदूषण, तो हम क्या करेंगे, यही जो है जो मैंने लिखा है ये निबंध, आप वही उसमें बोल सकते हैं। तो चलिए हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, नमस्कार, मैं राहुल। यहाँ पर देखिए आपको अपना नाम लिखना है। कक्षा पाँचवीं, आरपीएस पब्लिक विद्यालय। देखिए यहाँ पर आपको अपनी कक्षा लिखनी है, यहाँ पर आपको अपना स्कूल का नेम लिखना है। विद्यालय का विद्यार्थी हूँ। आज मैं आप सभी को ऐसे महत्वपूर्ण विषय के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ जो हमारे जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, लेकिन आजकल विषैले पदार्थों के मिलने के कारण वह प्रदूषित होती जा रही है। मैं हमारे जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण तत्व वायु के बारे में बताना चाहता हूँ। वायु पृथ्वी पर जीवन का एक आवश्यक तत्व है, लेकिन आजकल वायु हमारे जीवन के लिए हानिकारक तत्व बन गया है। आगे देखते हैं, इसका कारण है वायु प्रदूषण। वाहनों तथा फैक्ट्रियों से निकलने वाली गैसों के कारण वायु प्रदूषित होती है। साधारण शब्दों में कहें तो स्वच्छ वायु में रसायन, सूक्ष्म पदार्थ, धूल, विषैली गैसें, जैविक पदार्थ, कार्बन डाइऑक्साइड आदि का स्तर बढ़ गया है। इसे ही क्या कहते हैं, वायु प्रदूषण कहते हैं। इसे ही वायु प्रदूषण कहते हैं। आगे देखिए, जिस हवा को हम सांस के साथ प्रतिक्षण लेते हैं वो पूरी तरह से दूषित है, जो हमारे फेफड़ों और शरीर में रक्त संचार के माध्यम से जाती है और अनगिनत समस्याओं का कारण बनती है। प्रदूषित वायु के कारण, आगे चलते हैं, देखिए, पेड़ पौधे, पशु व मनुष्य प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष रूप से नष्ट होते हो रहे हैं। यदि वायु को सुरक्षित करने वाली नीतियों का कड़ाई से पालन नहीं किया गया तो वायु प्रदूषण का बढ़ता स्तर मानव जीवन के लिए अत्यंत घातक सिद्ध होगा। इसलिए हमें वायु प्रदूषण को रोकने के उपाय करने चाहिए।
देखिए, अधिक से अधिक पेड़ लगाकर, निजी वाहनों की जगह सार्वजनिक वाहनों का उपयोग करके, प्रदूषणकारी उद्योगों को शहरी क्षेत्रों से दूर लगाकर, घरों में धुआँ रहित ईंधनों का उपयोग आदि अनेक प्रकार के उपाय करके हम वायु को प्रदूषित होने से रोक सकते हैं। अंत में मैं यही कहूँगा, देखिए आगे चलते हैं, मैं यही कहूँगा कि ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि हम वायु को प्रदूषित करने वाले स्रोतों को पहचानें और उन्हें कम या नष्ट करने का प्रयत्न करें। धन्यवाद। देखिए, आपने ये देखा होगा, ये जो निबंध है वो बहुत ही आसान है, याद भी हो जाएगा और आपका चाहे किसी भी प्रकार का कोई भी टॉपिक वायु के ऊपर हो, आप उसको ये लिख सकते हैं, कर सकते हैं और सुना सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.